दिवाली मनाने के पीछे पांच रोचक कथाएं हैं जो इस प्रकार है। दिवाली मनाने के पीछे कई पौराणिक कथाएं एवं मान्यताएं हैं। इसी अनुसार देश के अलग अलग हिस्सों में इसे मनाने के तरीकों में विभिन्नता पाई जाती है। सबसे पहला, भगवान राम अयोध्या लौटे थे। माना जाता है कि जब भगवान राम रावण को हराकर चौदह वर्ष का वनवास पूरा कर अयोध्या लौटे थे तो नगरवासियों ने पूरे अयोध्या को रोशनी से सजा दिया था और यहाँ से ही भारतवर्ष में दिवाली के त्यौहार का चलन शुरू होना माना जाता है। दिवाली मनाने का दूसरा कारण है हिरण्यकश्यप का वध। एक पौराणिक कथा के अनुसार विष्णु ने नरसिंह रूप धारण कर हिरण्यकश्यप का वध किया था। दैत्यराज की मृत्यु पर प्रजा ने घी के दिए जलाकर दिवाली मनाई थी। दिवाली मनाने का तीसरा कारण यह है कि कृष्ण ने नरकासुर का वध किया था। कृष्ण ने अत्याचारी नरकासुर का वध दीपावली के एक दिन पहले चतुर्दशी को किया था। इसी खुशी में अगले दिन अमावस्या को गोकुलवासियों ने दीप जलाकर खुशियां मनाई थी। दिवाली मनाने का चौथा कारण यह है कि शक्ति ने धारण किया महाकाली का रूप। राक्षसों का वध करने के बाद भी जब महाकाली का क्रोध शांत नहीं हुआ तब भगवान शिव स्वयं उनके चरणों में लेट गए। भगवान शिव के शरीर स्पर्श मात्र से ही देवी महाकाली का क्रोध समाप्त हो गया। इसी की याद में उन्हें शांत रूप लक्ष्मी की पूजा की शुरुआत हुई। इसी रात इनके रौद्र रूप काली की पूजा का भी विधान है। दिवाली मनाने का पांचवा कारण है प्रकट हुए लक्ष्मी, धन्वंतरी व कुबेर। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार दीपावली के दिन ही माता लक्ष्मी दूध के सागर से, जिसे केसर सागर के नाम से भी जाना जाता है, से उत्पन्न हुई थी। साथ ही समुद्र मंथन से आरोग्य देवता धन्वंतरी और भगवान कुबेर भी प्रकट हुए थे। तो इस प्रकार दिवाली मनाने का पांचवा कारण ये है। तो इस तरीके से हम दिवाली कई कारणों से मनाते हैं।